एक बार भगवान शिव्द ने पार्वती को उनके पूर्वजन का स्परण करानी के उद्देश से इस वरत की महत्वती कथा कही थी शिरी भोले शंकर बोले हे गोरी परवत राज हिमाले पर इस्तित गंगा के तरपर तुमने अपने बालिक कालिम में बारा वर्षों तक अधुमुखी होकर घोर दप किया था इतनी अवधी तुमने अनना खाकर पेडों के सुखे पत्ते जबाकर वतीत किये माग की विक्राल शितलता में तुमने निरंदर जल में प्रवेश करके तप किया वैशाक की जला देने वाली गर्मी में तुमने पंचांगनी से शरीर को तपाया शावन के मूसलाधार वर्षा में खुले आसमान के नीचे बिना अन जन ग्रहड किये समय वतीत किया तुम्हारे पिता तुम्हारी कस्ट साधी तपस्चा को देखकर बड़ी दुखी होते थे उनके बड़ा क्लेश होता था एक दिन तुम्हारी तपस्चा तथा पिता का क्लेश को देखकर नारत जी तुम्हारी घर पधा रहे तुम्हारे पिता ने हिर्दय से अतिती सतकार क करके उनकी आने का कारण कुछा नारत जी ने कहा गिरी राज मैं भगवान विष्णु की भेजने पर यहां उपस्तित हुआ हूं आपकी कर्ण्या ने बड़ा कठोर तक किया है उससे प्रसंद होकर वे आपकी सुपत्री से विवा करना चाहते हैं इस संदर्व में आपकी रा यदि स्वर्म विष्णु मेरी कर्ण्या का वरन करना चाहते हैं तो भला मुझे क्या आपत्ती हो सकती है ये साशात प्रहमा हैं ये महाशी ये हर पिता की इच्छा होती है कि उसकी पुत्री सुख संपदा से युक्त पती के घर की लक्षमी बने पिता की साथर्ता इसी में हैं कि पती के घर जाकर उनकी पुत्री पिता के घर से अधिक सुखी रहे तुम्हारे पिता की सुखृती पाकर नारत जी विष्णु के पास गए और उनसे तुम्हारे ब्याह के निश्यत होने का समचार सुनाया मगर इस विवासंबंद की बात जब तुम्हारे कान में विक्षित्ता का कारण जानना चाहा, तब तुमने बताया, मैंने सच्चे हिर्दय से भगवान शिवशंकर का वरण किया है, किन्तु मेरे पिता ने मेरा विवा विष्णुजी से निशित कर दिया, मैं विचित्र धर्म संकत में हूँ, अब क्या करूँ, प्रान छोड़ देन के अत्रिक्त अब कोई भी उपाय शेश नहीं बचा, तुम्हारी सखी बड़ी ही समझदार और सूजबूज वाली थी, उसने कहा, सखी प्रान छ्यागने का इसमें कारण ही क्या है, संकत के मौके पर धैर से काम लेना चाहिए, नारी के जीवन की साथर्ता इसी में है कि पत इश्वर को भी समपण करना पड़ता है, मैं तुम्हें घंगोर जंगल में ले चलती हूं, जो साधना इस थली भी हो और जहां तुम्हारे पिता तुम्हें खोज भी ना पाए, वहां तुम साधना में लीन हो जाना, मुझे विष्वास है कि इश्वर अवर्श ही तुम्ह तुम्हारे पिता तुम्हें घर में ना पाकर बड़े दुखी और चिंतित हुए, वो सोचने लगे कि तुम जाने कहां चली गई, मैं विश्णु जी से उसका विवा करने का प्रण कर चुका हूँ, यदि भगवान विश्णु बारात लेकर आ गए और कन्या घर पर ना मेरी अराधना में लीन थी, भादरपद शुक्लतितिया को हस्त नश्चत्र था, उस दिन तुम्हें रेत के शिवलिंग का दिर्मार करके वरत किया, राग भर मेरी इस तुति के गीद कर जागी, तुम्हारी इस कस्ट साध्य, तपस्या के प्रभाव से मेरा आसन डोडने ल मुझे अपने समक्ष पाकर तुमने कहा, मैं हिद्य से आपको पती के रूप में वरन कर चुकी हूँ, यदि आप सचमुछ मेरी तपस्या से प्रसंद होकर आप यहां पधारे हैं, तो आप मुझे अपनी अधांगनी के रूप में सिविकार कर लीजे, तथा मैं कैलाश परवत पर लोट आया, प्राता होते ही तुमने पूजा के समस्त सामगरी को नदी में प्रवाहित करकर अपनी सहीली सहीत व्रत का पारण किया, उसी समय अपने मित्र बंधू वा दरबारियों सहीत गिराज तुमें खोशते खोशते वहां आप पहुँचे और तुम कि मैं तुम्हारी दशा को देख कर गिरी राज अत्यद्र दुखी और पीड़ा के करन उनकी आँखों में आसू उमड़ाई, तुमने उनके आसू पोश्टे हुए विनर्म स्वर्थ से कहा, पिता जी मैंने अपने जीवन का अधिकान समय कर थोड़ तपस्य में बिताया है मेरी इत तपस्या का उद्देश के वल यही था कि मैं महादेव को पती के रूप में पाना चाहती थी, आज मैं अपनी तपस्या की कसोटी पर खरी उतर चुकी हूँ, आप क्यूंकि विश्णू से मेरा विवा करने के लिए निर्ने कर चुके थे, इसलिए मैं अपने अधिकी खोज में घर छोड़ कर चली आई, अब मैं आपके साथ इसी शर्थ पर घर जाऊंगी कि आप मेरा विवा विश्णू से ना करके महादेव चीसे करेंगे, गिर्यराज मान गये और तुम्हें घर ले आई, कुछ समय के पर शाथ, शास्त्रुक विधिविधान पू इस रूप मेरा तुम से विवा हो सका, इसका महत्व यह है कि मैं इस व्रत को करने वाली कुवारियों को मन वांचित फल देता हूं, इसलिए स्वभागे की इक्षा पाने वाली प्रत्यक यूवति को यह व्रत पूरी एक निस्टा और आस्था से करना चाहिए